कभी सोचा है दोस्तों, शॉपिंग करते वक्त चीज़ों के दाम नौ से ही ख़त्म क्यों होते हैं? अगर आपको नई टी शर्ट खरीदनी है तो वन नाइन नाइन, अगर आपको पिज़्ज़ा खाना है तो थ्री नाइन नाइन, अगर आपको फ़ोन रिचार्ज करवाना है तो सेवन नाइन नाइन। ये कंपनी नॉर्मल क्यों नहीं रखते हैं अपने प्राइस को? दरअसल दोस्तों, इंसानों को आदत है चीज़ों को लेफ्ट से राइट पढ़ने की। तो जब हम चीज़ों के दाम जल्दी जल्दी देख रहे होते हैं तब हमारा ध्यान पहले डिजिट पर ज़्यादा जाता है। तो प्राइस अगर सेवन नाइन नाइन लिखा है तो हमें लगेगा कि सेवन हंड्रेड के आसपास है, लेकिन एक्चुअल प्राइस 800 होता है। इस चीज को साइंटिफिकली भी प्रूव किया जा चुका है। 2012 की एक स्टडी ने बताया था, स्टॉक मार्केट में जिस स्टॉक का प्राइस राउंडर नंबर में होता है उस स्टॉक को कम खरीदा जाता है, पर जिस स्टॉक का प्राइस राउंड नंबर से एक सेंट कम होता है उस स्टॉक को लोग ज्यादा खरीदते हैं। एक और स्टडी के अनुसार जो 2014 में की गई आईआईएम बेंगलुरु के द्वारा उन्होंने बताया कि इंडियन कंज्यूमर चीजों को ज्यादा हायर वैल्यू मानते हैं जब उनका प्राइस नाइन से खत्म होता है, एज कंपेयर टू जब किसी भी चीजों का प्राइस जीरो से खत्म होता है। तो लोगों के मन में ये बात आ जाती है कि नाइन से खत्म होने वाले प्राइस का सामान गुड क्वालिटी का होगा, इसीलिए लोग ज्यादातर नाइन से खत्म होने वाले प्राइस के सामान को ही खरीदना पसंद करते हैं और दुकानदार अपनी सेल बढ़ाने के लिए ऐसे प्राइस रखते हैं। तो दोस्तों, अगर वीडियो थोड़ी सी भी इंफॉर्मेटिव लगी हो तो वीडियो को लाइक और ऐसी और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।